सभी को नमस्कार, मेरा नाम Satish Kumar. साथियों, आज हम बात करने वाले हैं confusion को कैसे दूर करें, क्योंकि confusion लाइफ में जो है ना, confusion का मतलब क्या होता है कि confusion का मतलब ये करे कि वो करे, इसमें फंसे हुए रहते हैं। जितने भी OCD सफ़र है, जितने भी मानसिक समस्या इससे ग्रसित हैं, वो उनको तो confusion होता ही होता है दोस्तों, और आम आदमी को भी confusion होता है। और confusion को जो है ना, आज हम पांच तरीका बताएंगे कि पांच तरीका जिसमें कि आप जो है कि जानेंगे कि confusion को आप दूर कर सकते हैं। ये जो तरीका जो बताएंगे प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल तरीका है, जिससे कि आप समझ के आप इससे बाहर निकल सकते हैं। तो पहला तरीका क्या है दोस्तों, कोई भी confusion हो, कोई भी चीज़ का confusion हो रहा है तो उसको जो है ना आपको समझना ये हमारे लिए अच्छा हो रहा है, हमारे लिए अच्छा है। दोस्तों अगर लाइफ एग्जाम्पल की बात करें कि जब आप बाइक चलाना सीख रहे थे, तो बाइक चलाना तो सबको सीख रहे होंगे दोस्तों, सबको जानते होंगे, बाइक या स्कूटी आप लोग चलाते होंगे। तो क्या जब जब हम सीख रहे होते तभी मेरे माइंड में confusion होता है कि आगे देखें कि एक्सेलेटर पे ध्यान दे कि ब्रेक पर ध्यान दे, किस पे दे, कहाँ ध्यान दे, हम क्या करें, एक साथ इतना सारा काम कैसे करें, हम ये सब चीज़ को कैसे मैनेज कर पाएंगे, हम कैसे कर पाएंगे। तो हमने क्या किया लाइफ में जो है कि लाइफ में बार बार उनको जो है प्रैक्टिस किया, प्रैक्टिस किया, तो गाड़ी चलाने के लिए हमें आ गया और सारा चीज़ मेंटेन होने लगा, मतलब confusion दूर हो गया। तो उसी तरह से लाइफ में जब भी confusion आए तो थोड़ा पेशेंस रखिए, थोड़ा नॉलेज रखिए, थोड़ा जो है कि उनका नॉलेज लीजिए, तब जा कर के जो है ना आपके अंदर जो है सबसे पहले तो एक्सेप्ट कर लीजिए कि हमारे लिए अच्छा है। तब जब आप पेशेंस करेंगे कि हाँ, मतलब तुरंत समझ में किसी को भी नहीं आती है, थोड़ा टाइम लगता है, धीरे धीरे टाइम लगेगा, तो फिर जो है कि धीरे धीरे देखेंगे ठीक हो जाएगा। तो लाइफ में जब भी confusion आए तो आप समझिए कि ये हमारे अच्छे के लिए है। हाँ, भले अभी समझ में नहीं आ रहा है, थोड़ा दिन के बाद समझ में आने लगेगा। ठीक दोस्तों, क्योंकि लाइफ का एक पार्ट है दोस्तों, ये confusion लाइफ का पार्ट है। हर एक के कन्फ्यू हर एक के लाइफ में confusion आता है, आपके भी लाइफ में confusion आ रहा होगा, वो आपके लिए फ़ायदेमंद की बात है। आप उससे जो है कि जब बाहर निकलेंगे तब आपको पता चलेगा कि क्या बात है, उससे confusion से आपको क्लियरिटी तक पहुंचने में डिसीजन मिलता है दोस्तों। क्या करना है दोस्तों दूसरा पॉइंट में कि आपको उससे सलाह लेना है जो उस चीज़ को कर लिया है और जो उस फील्ड में काम कर रहा है। जैसे आप एक OCD से पीड़ित हैं तो उनको देखिए जो OCD से बाहर निकल गया है वो क्या कर रहे हैं, उनकी सलाह मानिए। जब उनसे सलाह मिलेंगे तो आप जल्दी से जो है ना जहाँ पहुँचना चाहते हैं वहाँ जो है कि कम टाइम में आप पहुँच सकते हैं। हो सकता है कि जो उस फील्ड में गया हो उनको ज़्यादा टाइम लग गया हो OCD से, लेकिन आपको जो है ना हो सकता है कि आपको कम टाइम में निकल जाएं, क्योंकि उस रास्ते पे वो आदमी चल चुके हैं जहां पर आप जाने वाले हैं। तो आपको क्या करना है दोस्तों, उनसे सलाह लेना है, उनसे बात उससे बातचीत करना है। तो बातचीत करेंगे तो आपके माइंड में एक डिसीजन मिलेगा, आपको क्लियरिटी मिलेगा। थोड़ा बहुत प्रॉब्लम आएगी क्योंकि लाइफ चेंज होते रहती है, तो लेकिन आपको डायरेक्शन मिल जाएगा इनको हमको ऐसे काम करना है। तो उसी दिन भी आपको जो है जो जो सफल हुआ उनके बातों को सुनेंगे, उनसे जानेंगे तो आपको एक डायरेक्शन मिलेगा, हमको इसी डायरेक्शन में काम करना है, जल्दी से निकल पाएंगे OCD से। ठीक दोस्तों, confusion. दोस्तों तीसरा पॉइंट क्या है? तीसरा पॉइंट है कि आप जो भी confusion में फंसे हुए हैं उनका फ्यूचर क्या है, इस चीज़ को देखना है दोस्तों कि आप जो भी काम करने वाले हैं, जो भी जैसे OCD में आप अभी आप OCD से सफ़र कर रहे हैं और जो है कि आपको समस्या आ रहा है, तो आप इनका देखिए कि हम क्या करने वाले हैं, उसका फ्यूचर क्या है। अब यहाँ पर जो है जो आप लोगों जो आप सलाह लेंगे लोगों से, देखेंगे उनमें क्या फ्यूचर है। अगर हम बार बार कंपल्सन करके, ठीक, थोड़ा देर के तसल्ली के लिए अगर हम कर लेते हैं तो क्या होता है, डर बढ़ते चले जाएगा, आपका OCD बीमारी और बढ़ते चले जाएगा। इनका फ्यूचर क्या है, जब आप भी बार बार कंपल्सन को जो है कि मतलब तसल्ली के लिए कर लेते हैं तो आपका बीमारी बढ़ता चले जाएगा। अगर आप कंपल्सन को थोड़ा देर होल्ड करके एंजाइटी को देखने का और सहने का आप अपने क्षमता बढ़ाएंगे तो आपका जो है देखेंगे फ्यूचर में खुशियाँ आएगी, confidence बढ़ेगा आपका, आपका दिन प्रतिदिन खुशियाँ बढ़ते जाएगी आपके लाइफ में। अगर जो है कि देखेंगे कि अगर हमने बिलीफ को चेंज कर लिया, अपने बिलीफ को चेंज करते हैं तो फ्यूचर में मेरा confusion कम हो, बहुत ही कम, मतलब confidence बढ़ जाएगा, confusion कम हो जाएगा, आपके लाइफ में खुशियाँ आ जाएगी। बिलीफ को चेंज करना है ना, कोई घटना में कुछ भी नहीं पड़ा हुआ है। जब ये ये चीज़ जो है कि आप देखेंगे फ्यूचर में जाके देखेंगे, अगर हम ये काम करते रहे, बिलीफ को चेंज किए, रियलिटी के बेस पर अगर देखना चालू किए तो हो सकता है हमारा फ्यूचर में जो है कि बहुत बढ़िया होगा। ये ये चीज़ जो है कि आपको मिलेगा, जो चीज़ आप जिनका जो इस चीज़ से बाहर निकल चुके वो चीज़ आपको बताएंगे, तो वो चीज़ आप देखेंगे तो आप उससे देखेंगे फ्यूचर में हम बहुत आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, confusion को हर समय क्या करना है दोस्तों कि confusion को हर समय कॉपी पेन पर लिख करके आपको सारा चीज़ सॉल्व करना है। अगर आप confusion को कॉपी कलम पे लेके नहीं लिखते हैं, अगर माइंड में ही जो है कि थिंकिंग में जा कर के उसको ठीक करने का प्रयास करते हैं और सॉल्व करने का प्रयास करते हैं, solution निकालने का प्रयास करते हैं, दोस्तों कभी भी नहीं होता है, बहुत जाकर और फंस जाएंगे कि मन कभी आपका यहाँ अभी आपका घर में है, ठीक, अभी आप वीडियो देख रहे हैं, मन आपका कहीं और चले जाएगा, मन कभी मार्केट चले जाएगा, कभी कॉलेज चले जाएगा, कभी जो फ्रेंड्स के बीच चले जाएगा, कभी दिल्ली चले जाएगा। मन का क्या पता है, मन कभी भी भाग जाएगा। लेकिन कॉपी कलम लेके बैठेंगे तो आप एक, एक सीरियल वाइज में दोनों का प्रोज एंड कॉन्स लिख सकते हैं, मतलब क्या समस्या है, क्या solution हो सकता है, तो ये चीज़ जो है ना आप लिख सकते हैं। तो ये चीज़ आपको करना, क्योंकि देखिए माइंड में अगर अभी हम ए, अभी आपके साथ एक ट्रिक आपको करते हैं, पाँच सौ पचासी आपको ऐड करना है, पाँच सौ पचासी प्लस आठ सौ नब्बे प्लस दो सौ सत्तर प्लस पाँच सौ छब्बीस, क्या ये आप सॉल्व करके बता पाएंगे? दोस्तों नहीं बता पा रहे होंगे, क्योंकि ये जब तक कॉपी पे लिखेंगे तुरंत हो जाएगा, कॉपी पर अगर नहीं लिखे हैं तो आपको टाइम लगेगा। इसी तरह से OCD में भी आपको जो प्रॉब्लम होती है दोस्तों, अपने माइंड में जो है ना solution निकालने का कम कीजिए। आप कॉपी पे लिखिए कि मेरे साथ जो ये ये थॉट आता है हमको, हमें ये समस्याएं हो रही है, हमें जो ये हो रही है, तो ये जो है कि ये करेंगे तो इससे ये चीज़ होने वाला है, तो इससे आप जल्दी से confusion से बाहर निकल पाएंगे दोस्तों। इसीलिए दोस्तों मेरा रिक्वेस्ट है आपसे कि <clears throat> confusion को माइंड में सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, कॉपी कलम लेकर के आप देखिए, एक बार तो करिए तो ट्राई, तब तो हमें बताइए कमेंट करके हाँ कि आपको फ़ायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। बहुत जल्दी फ़ायदा मिलेगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, पांचवा पॉइंट क्या है ना कि एक्शन लीजिए, बहुत ज़रूरी है। confusion को दूर करने के लिए पहले सीखना, एक्शन लेना है, लर्निंग मोड में रहना है, एक्शन लेना है दोस्तों। क्योंकि सारा चीज़ समझ लिए, एक्शन ही नहीं लिए तो फिर तो फिर समझ में फिर तो confusion आपका ठीक ही नहीं होगा। confusion के लिए एक्शन लेना होगा दोस्तों, एक्शन लेना होगा, उनके बारे में जानकारी इकट्ठा करना होगा, कॉपी कलम पे लिखना होगा कि जैसे अभी आपको OCD में तो एक्शन क्या लेंगे कि हम जो फ्यूचर में करने वाले हैं, हम जो अभी जो है कि जो काम कर रहे हैं, अगर वही काम करते रहेंगे, हम जो कंपल्सन थोड़ा देर की तसल्ली तो हमको लगता है कि हम हमको तसल्ली मिल जाएगा एक्शन लेकर के, क्या वो तसल्ली से हमारा फ्यूचर ब्राइट होने वाला है कि और OCD बढ़ रहा है मेरा? तब आपको समझ में आएगा अरे ये सारा चीज़ कर रहे हैं तो हमको, हमें जो है कि अपने बिलीफ को बदलने की ज़रूरी है। कहीं कोई सामान में कुछ, कहीं पर कुछ दिक्कत ही नहीं है, सामान में कोई सामान में कोई दिक्कत ही नहीं है, बस दिक्कत क्या है कि हमारे थिंकिंग में, हमारा जो बिलीफ सिस्टम है वहाँ दिक्कत है। तब आप जो बिलीफ सिस्टम को बदलने बदलने लगेंगे, एक्शन लेंगे बिलीफ सिस्टम को बदलने के लिए, तो आप जो धीरे धीरे OCD से बाहर निकलेंगे, आपका जो confidence बढ़ने लगेगा, आपके जीवन में खुशियाँ बढ़ने लगेगी, आपका आपका आप जो है confusion को हट करके आपके अंदर confidence बढ़ जाएगा, तो आपका लाइफ अच्छा होने लगेगा दोस्तों। आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा दोस्तों। पाँच पॉइंट में आपको कौन सा पॉइंट अच्छा लगा है हमें कमेंट करके बताइएगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दूसरे दूसरे ग्रुप में शेयर भी करें। Thank you friends, wish you well, be happy.